नमो राघवाय। हम जब कथा सुनते हैं तो उसके फल की भी इच्छा, हम प्रत्येक काम की फल की इच्छा पहले करते हैं कि उसका हमें फल क्या मिलता है। तो ये गीता है, समझ में आ, यह तो पूर्ण हिंदी से मैं सुना रही हूँ पूरा एक अध्याय, और इस तरह इसके फल को आप सुने, एक अध्याय के सुनने का फल क्या है। तो वह एक समय कैलाश पर्वत पर महादेव और पार्वती जी की गोष्ठी हुई। पार्वती जी ने पूछा, हे महादेव जी, आप ऐसे किस ज्ञान से पवित्र और हैं जिससे संसार के लोग आपको शिव कह के पूछते हैं? आप मृगछाला ओढ़े, अंगों में मसानों की भभूति लगाए और गले में मुंडों की माला पहने हैं, उनमें तो कोई पवित्र कर्म नहीं है। मुझे वह ज्ञान बताओ। श्री महादेव जी बोले, हे पार्वती, मैं गीता ज्ञान से पवित्र हूँ, जिससे तुझे बाहर से हुए कर्म नहीं व्याप्ते। पार्वती जी ने पूछा, जिस गीता ज्ञान को आप स्तुति करते हैं, उनके श्रवण करने से कोई कृतार्थ भी हुआ है? महादेव जी बोले, हे पार्वती, इस ज्ञान से बहुत जीव कृतार्थ हुए और आगे भी होंगे। मैं तुम्हें एक पुरातन कथा कहता हूँ, श्रवण करो। एक समय पाताल लोक में भगवान श्री श्री विष्णु देव सैया पर नैन मूंद कर आनंद से मग्न थे। लक्ष्मी जी चरण दबाती थी। श्री लक्ष्मी जी ने पूछा कि नारायण जी, तुम चौदह लोकों के ईश्वर हो, तुम्हें भी निंदा व्याप्ति, निद्रा व्याप्ति है? यह तो तामसी कर्म है। तुम तीनों गुणों से अतीत हो, इसलिए तुम्हारे नैन मुदने पर मुझे अत्यंत आश्चर्य है। नारायण बोले, हे लक्ष्मी, मैं गीता ज्ञान के आनंद में मग्न रहता हूँ। जैसे चौबीस अवतार मेरे आकाश रूप है, तैसे गीता मेरा शब्द रूप अवतार है। पांच अध्याय मेरा मुख है, पांच अध्याय मेरी भुजाएं, पांच अध्याय मेरा हृदय है और मन है। सोलहवां अध्याय उदर है, सत्रहवां अध्याय जांघ है, अठारहवां अध्याय मेरे चरण है। गीता के श्लोक मेरी नाड़ियां हैं और उनके अक्षर मेरे रोम हैं। ऐसे शब्द रूपी गीता ज्ञान के अर्थ अपने हृदय में विराजमान हूँ। लक्ष्मी जी बोली, नारायण जी, ऐसे गीता ज्ञान से कोई मुक्त भी हुए हैं? नारायण जी ने सर्वशास्त्रमयी गीता, सर्वदेवोमयी हरि, सर्व तीर्थोमयी गंगा, सर्वधर्ममयी दया, यह श्लोक सुनाते कहा, हे लक्ष्मी, यह पहले अध्याय का महात्म्य सुन। शूद्रवर्ण का एक चांडाल लवण का व्यापार करता था। एक दिन वह अपनी बकरी चराने को गया। वृक्षों के पत्र तोड़ते समय उसे एक सर्प ने डस लिया और मर गया। मरकर उसने बहुत नरक भोगे। फिर बैल का जन्म पाया। उस बैल को एक भिखारी ने मोल ले लिया। वह सारा दिन उस पर बैठकर मांगता और रात को आकर अपने कुटुंब के साथ मिलकर खाना और खा, खा मिलकर खाता और बैल सारी रात द्वार पे, पे भूखा बंधा रहता, उसके खाने की कोई खबर न लेता। इस प्रकार कई दिन गुजर गए तो वह बैल भूखा पड़ा रहा और उसके प्राण नहीं छूटे। नगर के लोग देखने उससे बोले, तीर्थ का फल देता, कोई व्रत का फल देता, पर उस बैल के प्राण नहीं छूटे। एक दिन वह वैश्या आई, उसने लोगों से पूछा, यह भीड़ कैसी है? तो उन्होंने कहा, इस बैल के प्राण नहीं छूटते, अनेक पुण्यों का फल दे रहे हैं तो भी इसकी गति नहीं होती है। तब गणिका ने कहा, मैंने जो कर्म किया है उसका फल मैंने भी इस बैल को निमित्त दिया। इतना कहते ही बैल की मुक्ति हुई। उस बैल ने ब्राह्मण के घर जन्म लिया। पिता ने उसको पढ़ाया तो उसको पिछले जन्म की कहानी याद रही। उसने एक दिन एक दिन दिल में सोचा कि जिस वैश्या ने मुझे बैल योनि से छुड़ाया था उसके दर्शन करूं। विप्र चलता चलता वैश्या के घर गया और पूछा, तू मुझे पहचानती है? गणिका ने कहा, मैं नहीं जानती तुम कौन हो, तुम विप्र में वैश्या। तब विप्र ने कहा, मैं वही बैल हूँ जिसको तुमने अपना पुण्य दिया था, तब मेरी मुक्ति भई थी। अब मैंने विप्र के यहाँ जन्म लिया है, तू अपना पुण्य बता क्या था। वैश्या बोली ने कहा, मैंने अपनी याद में कोई पुण्य नहीं किया, पर पर मेरा एक तोता है, वह कुछ सवेरे पढ़ता है, मैं उसके वाक्य सुनती हूँ। उस पुण्य का फल मैंने तेरे निमित्त दिया है। तब उस विप्र ने तोते से पूछा कि तू सवेरे क्या पढ़ता है? तोते ने कहा, मैं पिछले जन्म में विप्र का पुत्र था, मैं तुझे गीता के पहले अध्याय का पाठ सिखाया था। एक दिन मैंने कहा, मुझको गुरु ने क्या पढ़ाया? तब गुरुजी ने मुझको साथ दिया कि तू तोता हो जा। तब मैं तोता बना। तब मैं तोता बना। एक दिन फंदा पकड़ कर ले गया और एक विप्र ने मुझे मोल लिया। वह विप्र भी अपने पुत्र को गीता का पाठ पढ़ाता था। तब मैंने भी गीता का पाठ सीख लिया। एक दिन उस ब्राह्मण के घर चोर आए, उनको कुछ न मिला, मेरा पिंजरा उठाकर ले गए। उस चोरों की यह वैश्या मित्र थी, मुझे इसके पास ले आए। इसलिए मैं नित्य गीता जी के पहले अध्याय का पाठ करता हूँ। यह वैश्या सुनती है, पर इस वैश्या की समझ में कुछ नहीं आता। जो मैं पढ़ता हूँ वही पुण्य इसने तेरे निमित्त दिया था। सो यह गीता जी के पहले अध्याय के पाठ का फल है। तब विप्र ने कहा, मैं तोते तू विप्र हूँ, मेरे आशीर्वाद से तेरा कल्याण हो। सो हे लक्ष्मी, इतना कहते ही तोते की मुक्ति हुई। इस वैश्या ने भी भले कर्म ग्रहण किए, नित्य प्रति स्नान कर गीता के प्रथम अध्याय का पाठ करती। इसी कारण भले विप्र छत्ती वैश्या उस वैश्या की पूजा करने लगे और विप्र अपने भवन को गए।
श्री नारायण जी ने कहा, हे लक्ष्मी, जब कोई भी गीता जी का पाठ करे या सुने तो इसको मुक्ति मिलती है। इसलिए गीता जी का कैसा भी पाठ यदि आपके कानों में सुनाई दे जाए तो उसे श्रवण करो, क्योंकि मुक्ति का और शांति का एक यही साधन है। भागवत, गीता, रामायण, इनके बगैर हमारा कोई जीवन नहीं है। नमो राघवाय नमो राघवाय, जय जय श्री सीताराम, जय जय।